तीन Homoeopathic Medicine सभी घरों में होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, हम जब घर वगैरह में काम करते रहते हैं उस समय चोट भी लग जाता है, या घर में बच्चे हैं तो बच्चे को गिर जाते हैं तो उसे भी चोट लग जाता है, और या काम वगैरह करते समय में हाथ कट जाए या कील गड़ जाए, तो दोस्तों तीन Homoeopathic Medicine के बारे में हम जो हम बताएंगे वह घर में आपके रहेंगे तो बहुत ही फ़ायदेमंद रहेंगे, बहुत ही आपके लिए अच्छे रहेंगे। चोट लग जाए या कील गड़ गया या कांटी गड़ गया या कट गया तो उस समय आप दवा का उपयोग कीजिएगा तो बहुत जल्द ही ठीक हो जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल Medicine gk में। दोस्तों पहली दवा है arnica 30। दोस्तों arnica 30 दवा चोट के लिए बहुत ही बढ़िया दवा है, बहुत ही बढ़िया है चोट के लिए दवा। तो दोस्तों अगर चोट वगैरह लग गया है उस समय आप arnica 30 दवा का उपयोग कीजिएगा। arnica 30 दवा को दो दो बूंद सुबह शाम पीजिएगा। अगर बहुत ज़्यादा चोट लग गया है तब आप दो दो बूंद दो दो घंटा पर पीजिएगा। दर्द वगैरह जब आराम हो जाएगा तब आप arnica 30 दवा का लेना बंद कर दीजिएगा। तो चोट के लिए बहुत ही बढ़िया दवा है arnica 30। दूसरी दवा है Calendula Q दवा। दोस्तों Calendula Q दवा को आप तब उपयोग कीजिएगा जब काम वगैरह करते समय हाथ कट जाए या पैर कट जाए, किसी जगह पर आप कट जाए, उस समय आप Calendula Q दवा का उपयोग कीजिएगा। Calendula Q दवा को रुई में लेके जहाँ कट गया वहाँ पर रुई को लगा लें, रुई को साट लें, वहाँ पर लगा दें रुई को, बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। जख्म जो कटा हुआ जख्म है वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। तीसरी दवा है Ledum pal 200। दोस्तों तीसरी दवा Ledum pal 200 दवा को तब आप उपयोग कीजिएगा जब कील वगैरह गड़ जाए, जंग वाले चीज़ से आपका हाथ वगैरह चाहे कोई भी चीज़ कट जाए, तब आप Ledum pal 200 दवा का उपयोग कीजिएगा। Ledum pal 200 दवा को दो दो बूंद एक से दो दिन तक पी लीजिएगा, बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। जैसे होता क्या है, Ledum pal दवा को टेटनेस के रूप में उपयोग किया जाता है। टेटनेस को आपको सुई लेने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप Ledum pal 200 दवा आपके घर में है तो Ledum pal 200 दवा पी लें। तो दोस्तों यह तीन होम्योपैथी दवा के बारे में बताया, arnica, calendula और लीडम। तो arnica चोट लगे तब उपयोग कीजिएगा। Calendula Q को कब उपयोग करना है, जब कट जाए, कहीं पे कट जाए तो उसमें Calendula Q को रुई से लगाना है, रुई से लेके कि जहाँ कटे हुए जगह पे लगाना है। तीसरी दवा Ledum pal 200, जब कीली वगैरह गड़ जाए या जंग वाली चीज़ गड़ जाए तब आप Ledum pal 200 दवा का उपयोग कीजिएगा। दोस्तों यह तीन दवा आपके बहुत ही फायदेमंद दवा है, तो यह तीन दवा आपके घर में होना बहुत जरूरी है। दोस्तों यह वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए बनाया गया था। वीडियो अच्छा लगा हो और जानकारी अच्छी मिली हो तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Homoeopathic Medicine की जानकारी हमारे चैनल पर आप लोगों को मिलता रहेगा।